हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आज खुशी जा रही है अपने कॉलेज एमबीए करने के लिए। तो ये सुबह सुबह जल्दी जा रहे हैं साढ़े छः बजे तो मैं भी बच्चों का नाश्ता बनाने से पहले नीचे आ गई थी इसको बाय कहने के लिए। तो दीदी भाई साहब सब छोड़ने जा रहे हैं तो हम भी नीचे आ गए थे इसको बाय कहने के लिए। फिर पता नहीं कितने दिनों बाद आएगी, दो तीन महीने बाद जल्दी से छुट्टी नहीं मिलती है। तो भव्या भी अपना नहा के पहले नीचे आ गई थी और दीदी कोई सामान लेने में रह गई थी तो वो गाड़ी भाई साहब आगे ले गए, अब वो जा रही है। क्योंकि आगे से गाड़ी आ रही थी तो इसलिए भाई साहब ने थोड़ी आगे गाड़ी कर ली। फिर उसके बाद आके मैंने बच्चों का लंच बनाया, ये दक्ष के लिए बना रही हूँ शेक, केला और ड्राई फ्रूट डाल के इसका शेक बना देती हूँ रोज़ मैं सुबह को। जिस दिन केले नहीं होते तो उस दिन ऐसी ड्राई फ्रूट्स के साथ दूध पी लेता है तो ये दक्ष का शेक तैयार कर दिया है। और आज बच्चों के लंच में मैंने बनाए हैं काले चने। काले चने उबाल लिए थे, उसके बाद मैंने शेक बनाने के बाद मैंने ये खीरा, टमाटर, प्याज काटा, ये तीनों चीज़ें मैं काले चने में मिक्स कर दूँगी। और ऊपर से नींबू डाल के चाट मसाला, काला नमक और हल्की सी मिर्च भी डाल दूँगी जिससे कि थोड़ा चटपटा लगे। तो इस तरह करके बच्चों को ये नाश्ता बहुत अच्छा लगता है और स्कूल में ले जाना भी पसंद करते हैं। दक्ष को तो वैसे हलवे के साथ भी अच्छा लगता है, पर हलवा जो होता है सूजी का वो स्कूल में बेकार हो जाएगा ठंडा होके। इसलिए मैं जब स्कूल में लेके जाते हैं लंच तो फिर मैं इस तरह करके दे देती हूँ और घर पे रहता है तो हलवा चने का नाश्ता ज़्यादा पसंद है। तो आज मैंने बच्चों को लंच में ये दिया है, सारी चीज़ एक जगह मिक्स कर दूँगी और फिर इसके बाद इनके टिफ़िन में। तो भव्या मेरे पास इसलिए घूम रही है क्योंकि इसको बनाने हैं, बनवाने हैं अपने बाल। बड़े बाल हैं तो इससे अपने आप से नहीं बन पाती हैं चोटी, दो चोटी बना के जाना होता है। तो फिर ये सब इनका लंच करने के बाद मैं इसकी चोटी बनाती हूँ। तो इसलिए मेरे पास घूम रही है कि मम्मी मेरी जल्दी से चोटी बना दो। तो सुबह सुबह बहुत जल्दी रहती है ये सब काम करने में, पर सात बजे तक हो जाता है सब। तो ये सब अब मैं इनके लंच में कर देती हूँ चने और फिर उसके बाद बनाती हूँ इसकी चोटी। फिर उसके बाद अपनी चाय पानी जो लेना होता है, फिर मैं आराम से बैठ के अपना आधा घंटा रेस्ट करती हूँ और फिर बाकी के काम में लगती हूँ। तो दोनों बच्चों का मैंने लंच तैयार कर दिया है और फिर मैं आज मेरा बर्थडे भी है, स्पेशल डे ये है। तो फिर शाम के समय हम जाने लगे हैं मार्केट, क्योंकि पति देव ने दिलवाए थे सूट, तो वो ऑल्टर के लिए दिए थे तो वो लेके आने थे। तो और जो ये मैंने सूट पहना हुआ है ये मैंने मिंत्रा से लिया था। तो बताओ फ्रेंड्स ये कैसा लगा। तो मैं मार्केट जाने के लिए तैयार हो रही हूँ, मुझे सूट उठा के लानी और बच्चों के लिए स्वीट भी लेकर आनी है, रसमलाई, जो कि बच्चों को बहुत पसंद है। बाकी और तो कुछ नहीं करेंगे बर्थडे पे। और ये देखो मेरे सूट आ गए हैं, बताना कमेंट करके मुझे कैसे लगे। एक तो ये सूट दिलवाया है और एक और लिया है मैंने कि जो कि मुझे बहुत पसंद आ रहा था, ये मैंने तीज के लिए ले लिया है। ये थोड़ा स्मार्ट पीस लगा मुझे, इसका दुपट्टा भी बहुत सुंदर है और कॉटन में है। मैं ऐसे गर्मियों में तो वैसे सूट नहीं पहने जाते, प्योर कॉटन के सूट ही पहन पाती हूँ मैं, मैं नहीं तो मुझे ईचिंग होने लगती है। तो ये सूट तो मैंने कुछ दुपट्टे की वजह से लिया, देखो कितना प्यारा दुपट्टा है और कॉटन का। तो फिर उसके बाद हम सब ने खाई रसमलाई। तो फ्रेंड्स मेरा मिनी ब्लॉग आपको कैसे लगा मुझे कमेंट करके बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय बाय।